हाई गाईज, वेलकम बेक तो मैं चानल, मैं हुस्तुगम और मैंने चानल पर फिर्सेग करते हैं तो आज का ये एक इस्पेशल अपिसोड है, यानि कि जिन लोगों का बेट किसी भी चीट से नहीं जा रहा है जिन लोगों के left handed, जिन लोगों का back portion, जिन लोगों का high portion, means कहने का है कि जिन लोगों का भी नीचे का portion, किनी चीट से नहीं जा रहा है अगर वो इस चीज को ट्राइ करेंगे तो गारंटी के साथ एक हथे में आप तीन से चार किलो बजन कम करेंगे मैं गारंटी के साथ पोल रही हूँ कि अगर इस ड्रिंक को आपने ट्राइ किया, जैसे मैं बता हूँ गी वैसे तो आप 3 से, मताब लोगों को लोगों को आपको 2-3 इंच अंदर जाएगा ही जाएगा और वेट में भी आपको बहुत अच्छा पर दिखाई देगा इसमें बहुत सारी ऐसे चीज़े और साथ ही साथ बौडी पेइन भी आपका जाएगा और कि यहां को दढ़ रहती है तू भी जाएगा और मैं बहुत सारी बैल इपिट्स हैं इसके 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 ग्लो करेगी और मैं बहुत अच्छे-चे बैलिफिक हैं तो आज में आज के जो वीडियो में टॉपिक है वो है पैंटी लाइनर के एवर्टीन के पैंटी लाइनर की और मैं इसे हमेशा यूज करती हूँ जब भी आपका पिरेट का 4-5 बेज होता है यानि ज़ा आप का फॉक करे आप यॐज BENSSL कॉतन गया के जो की थर्टी रुपीज Willress दूब ऑस रिटी थर्टी रुपीज्स थर्टी पैंटी लाइनर में इंही ग्लामीत मुइंट106 बलते है और 6-7 मन्ह आपका चलने माला है हर महिने में एक या दो ही यूज होते है क्योंकि 5-6 देज आप यूज करते हो या जब भी आपको लगता है कि आज 3-4 दे में आपको बहुत कम पीरियड होने वाला है और साथ ही साथ एक चीज और है जैसे आपको लगता है शक होता है कि आज मेरा पीरियड हो जाएगा उस समय भी आप इस पैंटी लाइनर को यूज कर सकते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया आप पहां से चेक आउट कर सकते हो लिट पानी चाहिए और इसे आपको गैस पर बॉइल होने के लिए जग देना है जो ब्रिंक है ये पूरा आपका मैंके चलिए त्मीं से चार्ट ब्रिंक है और इसके बाद आपको देर से दो इंच सिनेमन इस्टिक टालने है पाउडर मत यूज करिएगा इस्टिक ही यू सली दो करती चाहिए तari से शेया पिरल ृटिक है अनर्य मस नेदे लिए और इसे शाव पूसता आपको यह सारी चेज़े इंफूज हूने के लिए को तो मैं इसी हम कर देती हो यहां पे आप देख रहे हैं यह बॉयल होने लगा है तो इसे आपको ऐसे ही आप चाहे तो ढग के या फिर जैसे भी इसे ऐसे ही इंफ्यूस होने दिना है फाइफ पिनट तक आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है यानि कि एक बाद गैस को तेज करिए जब इसमें बॉबल्स आने लगे आपको गैस को ठीजे करना है देन इसके बाद इसे अच्छे से ढग दीजे और पंदरा मिनट के लिए आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है दखने से पहले आपको 25-30 जो काली मेच है उसे क्रेश करकर डाल देना है और इसके बाद आपको फ़ेट थकना है और पंदरा मिनट के लिए इसे आप ऐसे ही छोड़ दीजेए इसके बाद फ्रेंट्स आपको इस वाटर को इस कप में ले लेना है जैज क्योंकि यह रात है और मैं रात का रिंक रेडी कर दी हुँ तो मैंने इसमें 250 ml क्योंकि मेरा कब 250 ml यह लेकर आपको इसमें एड ग्रीन टी बैग डाल के इन्फ्यूसर के देन आपको इसे पीना है सेम इसी तरह आपको सुबह नाश्ते के बाद दुपहर के खाने के बाद और रात के खाने के बाद इस तरह आपको इसे पीना है जो लोग भी लामन पीते हैं वो इसमें लामन स्विस करके पी ले और जिनको भी लामन सूप नहीं करता वो बिलकुल भी ल लामन डालने की और ही जो आपका यहां पर रेस्ट वाटर है इसे आप किसी भी बरतन नी चान के फ्रिज में रख दीजे और दो से तीन दिन चल जाएगा उसके बाद आप इसे दुबारा बनाये और रखे 15 दिन तक इसे यूज करिए फार जाएगा ही जाएगा और क्योंकि एमर्जनसी है बला है तो यह ड्रिंक लिजे साथ ही साथ में आपको एक डायट प्लान भी बताऊंगी जिससे वेड मान के चलिए एक हमें साथ साथ किलो जाएगा और तीन दिन जिनको तीन दिन में ही शादी अटाइंड करनी है उनका तीन से चार किलो वजन कि यह ऑन की खल दूप अब करना को अब रहा है जैसे मैंने बोला है वैसे आपको पीना है और इसका एक अपको एक हपते में लिखाए देगा इस जिए को पंटा देर से जाहादर नहीं लेना है क्योंकि गर्मिया चल रही है तो नमरी का उतना जदा मत लीजेगा लेकिन जितने दिन लीजेगा उसका इफेक्ट मैजिक होने वाला है की बोड़ी ते वीडियो जोना सब अच्छा लगा हो तो लाइक कर दियेगा चानल पसंद आओ तो सबस्क्राइब कर लीजेगा तुम्हें बहुत ही जल्दी एक नाए वीडियो के साथ तब तक किनी बाबाई